आखिरकार लंबे समय के इंतजार के बाद कांग्रेस ने अपना चुनावी घोषणा पत्र जारी कर दिया है। बीते शुक्रवार को कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए अपना घोषणा पत्र जारी किया। इसे nyay patra का नाम दिया गया है। इसमें अलग-अलग वर्गों और क्षेत्रों के लिए कुल 25 गारंटियां दी गई हैं। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस संसदीय दल के अध्यक्ष सोनिया गांधी, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, घोषणा पत्र समिति के अध्यक्ष पी. चिदंबरम और कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल ने लोकसभा चुनाव 2024 के लिए कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी किया। इसमें तमाम सेक्टर्स के लिए न्याय पर जोर दिया गया है, जिसमें महिला, युवा, किसान, गरीब आदि शामिल हैं। पार्टी ने घोषणा पत्र जारी करते हुए कहा कि देश में बेरोजगारी सबसे बड़ी समस्या है और यह सरकार सिर्फ अमीरों के लिए है। यह nyay patra 48 पन्ने का है। इसमें न्याय के मुख्य 10 स्तंभों पर जोर दिया गया है। यह घोषणा पत्र पूर्व वित्त मंत्री पी. चिदंबरम की अध्यक्षता में तैयार किया गया। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने बताया कि बीते 19 मार्च को कांग्रेस कार्य समिति ने इसे मंजूरी दी थी। nyay patra जारी करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान न्याय के 5 स्तंभों पर ध्यान केंद्रित किया गया था। इनमें युवा न्याय, किसान न्याय, नारी न्याय, श्रमिक न्याय और हिस्सेदारी न्याय की घोषणा की गई थी। इनमें 25 गारंटियां निकलती हैं। इन सभी को घोषणा पत्र में शामिल किया गया है। कांग्रेस के nyay patra में कुछ खास मुद्दों पर जोर दिया गया है, जैसे कि आर्थिक सामाजिक जातीय जनगणना, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और गरीब सामान्य वर्ग को मिलने वाले आरक्षण पर 50% का कैप हटाया जाएगा। शिक्षा एवं नौकरियों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस को मिलने वाले 10% आरक्षण को बिना किसी भेदभाव के सभी जाति और समुदाय के लोगों के लिए लागू किया जाएगा। एससी, एसटी और ओबीसी के लिए आरक्षित सभी रिक्त पदों को एक साल के भीतर भरा जाएगा। भूमिहीनों को जमीन मिलेगी। और व्यापक परामर्श के बाद पार्टी का एक बड़ा स्टैंड आया है, जिसमें LGBTQIA+ समुदायों से संबंधित couples के बीच सिविल यूनियनों को मान्यता देने के लिए एक कानून भी लाया जाएगा।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं सूर्या हॉस्पिटल, जिला मुख्यालय के पास जीटी रोड चंदौली। कुशल एवं अनुभवी डॉक्टरों द्वारा सीमित खर्च में बेहतर उपचार की गारंटी।
युवाओं के लिए भी घोषणा पत्र में कई वादे किए गए हैं, जैसे कि सरकारी परीक्षाओं और सरकारी पदों के लिए आवेदन शुल्क समाप्त किया जाएगा। केंद्र सरकार में विभिन्न स्तरों पर स्वीकृत लगभग 30 लाख रिक्त पदों को भरा जाएगा। पेपर लीक होने के मामले में फास्ट ट्रैक नियम भी लाएँगे। प्रत्येक गरीब परिवार को बिना शर्त के नकद डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के रूप में 1 लाख रुपए प्रति वर्ष प्रदान करने के लिए एक महालक्ष्मी योजना भी शुरू करने का संकल्प लिया गया है। महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण उन राज्य विधानसभाओं में लागू हो जाएँगी जो 2025 के विधानसभा चुनावों में चुनी जाएँगी। 2025 से महिलाओं के लिए केंद्र सरकार की आधी यानी कि 50 प्रतिशत नौकरियाँ आरक्षित की जाएँगी। महिलाओं के वेतन में भेदभाव को रोकने के लिए समान काम, समान वेतन का सिद्धांत भी लाया जाएगा। किसानों के लिए एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस की गारंटी दी गई है। कांग्रेस पार्टी की चार अन्य बड़ी घोषणाएँ भी आगे देखिए, जिसमें कि वन नेशन वन इलेक्शन का विरोध है। लोकसभा और विधानसभा चुनाव तय समय पर ही करवाए जाएँगे। मतदान ईवीएम के ज़रिए होंगे, लेकिन वीवीपैट की पर्ची से मिलान भी किया जाएगा। दसवीं अनुसूची में संशोधन का वादा किया गया है, जिसके तहत दल बदल करने वाले विधानसभा या सांसद की सदस्यता खुद ही खुद समाप्त हो जाएगी। पुलिस और केंद्रीय एजेंसियाँ सख्ती से कानून के अनुसार काम करेंगी। हर मामले को संसद या राज्य विधान मंडलों की निगरानी में लाया जाएगा। इसके अलावा न्याय पत्र में कुछ और भी वादे किए गए हैं। अब देखना यह है कि कांग्रेस पार्टी के 10 न्याय स्तंभ वाली घोषणा पत्र लोकसभा चुनाव में कैसा बदलाव लाता है। ऐसी ही और खबरें जानने के लिए बने रहिए VC KHABAR के साथ। धन्यवाद।